Welcome everyone madhavncertclasses। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे यहाँ पे जित-जित में निरखत हूँ अर्थात पाठ आठ का क्वेश्चन आंसर देखने वाले हैं। इसका सारांश और लेखक परिचय आप लोग को पिछले वीडियो में बता चुके हैं। अगर वो वीडियो आप लोग नहीं देखें तो यहाँ पे लिंक आएगा, यहाँ पे क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे आज हम लोग देखेंगे इस पार्ट का क्वेश्चन आंसर देखेंगे, बिल्कुल सटीक सा आंसर होगा। कौन सा क्वेश्चन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है इस बार के लिए वो भी देखेंगे, तो इसके लिए पूरा वीडियो को अंत तक देखेगा। बता दें दोस्तों इस पार्ट के लेखक कौन है यहाँ पे, तो जित-जित में निरखत हूँ अर्थात महाराज जी आशीर्वाद देते हैं कि जीते रहो जीते रहो, तो याद रखना है आप लोग को पंडित बिरजू महाराज इस पाठ के लेखक हैं। तो चलिए हम लोग करके एक एक करके प्रश्न और उनके उत्तर देखते हैं। बिल्कुल सटीक आंसर होगा, बहुत ही आसान आंसर होगा और आपको मात्र इतना ही लिखना है जिससे आपको पूरा नंबर भी मिल जाएगा और बहुत ही कम समय भी लगेगा। तो चलिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन हम लोग स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे इस पार्ट का प्रश्न है, लखनऊ और रामपुर से बिरजू महाराज का क्या संबंध था। दोस्तों ये क्वेश्चन भी है, इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार ये पूछा जा चुका है, लेकिन इस बार के लिए ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट इसको आपको सुनकर थोड़ा याद कर लेना है। बहुत ही कहानी के ठौर पर है, बिल्कुल याद ही हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं इसका उत्तर क्या है। तो बिरजू महाराज का लखनऊ और रामपुर से क्या संबंध है, तो इसका गहरा संबंध है, ठीक है, संबंध रहा है। बिरजू महाराज का जन्म है लखनऊ में हुआ था, आप लोग को बता चुके हैं, बसंत पंचमी के दिन हुआ था, उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में हुआ था। पहले वीडियो में आप लोग को बता चुके हैं लेखक परिचय में, ठीक है, लखनऊ में हुआ था। जब कि तीनों बहनों का जन्म, इनको इनके पास जो है तीन बहन भी था थी, तो बहनों का जन्म जो है रामपुर में हुआ था। उनके पिता कलाकार थे जो कि डांसर थे, इनके पिता भी, और ये बिरजू महाराज जी भी क्या थे कि डांसर ही थे, यानी ये कथक नृत्य करते थे। तो रामपुर के दरबार में, यानी रामपुर में एक नवाब के यहाँ ये उन्होंने बाईस साल तक काम किए थे, यानी बिताए थे, उन्हीं के यहाँ रहे थे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर है आपका दो नंबर प्रश्न आता है। दोस्तों यहाँ पर मात्र इतना ही आंसर है आपका इस क्वेश्चन का कि लखनऊ और रामपुर और रामपुर से बिरजू महाराज का क्या संबंध है। तो बिरजू महाराज का लखनऊ और रामपुर से एक गहरा संबंध रहा है। बिरजू महाराज का जन्म लखनऊ में हुआ था, जबकि तीनों बहनों का जन्म है रामपुर में हुआ था। तो उनके पिता एक कलाकार थे, वह रामपुर के दरबार में बाईस साल तक बिताए थे, यही इनका संबंध था। तो दोस्तों ये पहला क्वेश्चन आप लोगों का कंप्लीट हो चुका है। चलते हैं हम लोग यहाँ पे दो नंबर क्वेश्चन। बता देंगे दोस्तों, अगर आप लोग इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं इस क्वेश्चन आंसर का, तो आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और पहला वीडियो नहीं देखे हैं तो वो भी आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग यहाँ पे देखते हैं सेकेंड क्वेश्चन। तो साथियों यहाँ पे सेकेंड क्वेश्चन है, पिताजी ने रामपुर के नवाब की नौकरी छूटने पर हनुमान जी को प्रसाद क्यों चढ़ाए थे। देखिए वो वहाँ से छोड़ना चाहते थे, सिंपल सी बात, बहुत दिनों तक उनके यहाँ समझिए एक तरह से गुलाम बन के रह रहे थे। उनके पिताजी जो थे वो गुलाम बन मतलब गुलाम बन के उनके यहाँ काम कर रहे थे, एक नवाब साहब थे उनके यहाँ। उनसे देखिए बिरजू महाराज जो हैं, यहाँ पे बिरजू महाराज के पिताजी रामपुर के नवाब की नौकरी छूटने पर हनुमान जी को प्रसाद चढ़ाए, क्योंकि वो बाईस साल तक उनके यहाँ नौकरी किए थे। देखिए कोई भी होता है बाईस साल तक मात्र एक मालिक के यहाँ काम करते थे, इसका मतलब वो एक तरह से गुलाम की तरह वहाँ फील कर रहे थे। बाईस साल तक उनके यहाँ नौकरी करते करते मन उब चुका था, बिल्कुल उनका मन उब चुका था। नवाब के दरबार में हर स्थिति स्थिति में उपस्थित होना आवश्यक था, यानी उनके यहाँ जाना, काम करना उनका जो है व्यवस्था था, ठीक है, और हर हाल में उपस्थित होते थे, मजबूर थे, यानी समझिए बिरजू महाराज जी के पिताजी मजबूर थे उनके यहाँ काम करने के लिए नवाब साहब के यहाँ, ठीक है, समझिए एक तरह से गुलाम के जंजीर में रहते थे। तो वह जो है कला स्वतंत्र होना चाहिए, वो चाहते थे कि अपनी कला से स्वतंत्र हो, यानी वो अपनी कला जो है उस समय जब तक उनके यहाँ काम कर रहे थे सिर्फ उन्हीं के यहाँ वो अपनी कला को प्रदर्शित करते थे, बट बट वो चाहते थे कि हम इस कला को अन्य किसी भी मतलब अन्य जगह पर भी करके उनको भी दिखाएं। तो बिरजू महाराज के पिता जो है नृत्य प्रार्थना करते करते नौकरी से छुट्टी मिल जाए, तो संयोग से एक दिन मुंशी ने उनकी ओर से अर्जी दी थी और छुट्टी मिल गई। यानी जो है वो बहुत प्रयत्न करते करते एक दिन क्या है उस दरबार के मुंशी थे, उन्होंने राजा के सामने जो है नवाब जी के सामने इस बात को बोले तो उनको जो है यहाँ से छुट्टी मिल गया। इस खुशी में बिरजू महाराज के पिताजी ने हनुमान जी को प्रसाद भी चढ़ाए थे। तो सिंपल आप लोग को याद रखना है, वो छुटकारा इसलिए पाना चाहता था क्योंकि उनका जो है मन उब चुका था, ठीक है। आप सिंपल याद रखिएगा कि बिरजू महाराज के पिताजी जो है 22 साल तक किसी के यहाँ काम करते करते खुद सोचिए तो उनका मन उब चुका था, इसलिए वो चाहते थे कि हे हनुमान जी कब हमको वहाँ से छुट्टी मिल जाए तो हम कहीं बाहरी दुनिया जाके और प्रोग्राम प्रोग्राम करें। तो दोस्तों इस प्रकार का आपको इस प्रकार से आपका सेकंड क्वेश्चन भी कंप्लीट होता है। यहाँ पे हम लोग आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे चलते हैं तीन नंबर क्वेश्चन। एक एक क्वेश्चन बताऊंगा, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, सारा क्वेश्चन का सटीक आंसर यहाँ पे बताऊंगा। चलिए यहाँ पे तीन नंबर क्वेश्चन है आपका कि नृत्य की शिक्षा के लिए बिरजू महाराज पहले पहल किस संस्था से जुड़े और वहाँ किनके संपर्क में आए। देखिए वह सबसे पहले जुड़े थे दिल्ली में, ठीक है, दिल्ली के एक हिंदुस्तानी म्यूजिक अकादमी था जो कि आप लोग को पिछले वीडियो में बताए थे, बहुत ही सिंपल था इसका सारांश। दिल्ली में एक हिंदुस्तान, यहाँ पे देखिए हम लोग आंसर देख लेते हैं यहाँ पे। नृत्य की शिक्षा के लिए बिरजू महाराज पहले पहले दिल्ली के हिंदुस्तान डांस अकादमी से जुड़े। यहाँ संस्था जो है निर्मल जोशी की थी। यह संस्था जो है निर्मल जोशी नाम के एक आदमी का था। वहाँ पे वो कपिला एवं जी एवं कपिला जी एवं कृपालिनी जी के संपर्क में आए थे। तो सिंपल सा यहाँ पे जवाब आपका हो गया कि वह जो है नृत्य शिक्षा के लिए बिरजू महाराज सबसे पहले दिल्ली के हिंदुस्तान डांस अकादमी से जुड़े। वहाँ के संस्था के मालिक जो थे निर्मला जोशी थे। वहाँ वे कपिला जी और कृपला कृपलानी जी से के संपर्क में आए थे। तो दोस्तों इस प्रकार से आपका तीन नंबर क्वेश्चन भी कंप्लीट होता है। चलिए यहाँ पे चार नंबर क्वेश्चन, चार नंबर क्वेश्चन है, प्रश्न है कि किसके साथ नाचते हुए बिरजू महाराज को पहली बार प्रथम पुरस्कार मिला था। तो वो अपने पिताजी के साथ नाचते हुए यहाँ कोलकाता में जो हुआ था, नहीं सॉरी यहाँ पे शंभू महाराज जी के साथ यानी चाचा जी के साथ, अपने चाचा जी यानी शंभू महाराज और बाबूजी के साथ बिरजू महाराज कलकत्ते में पहली बार नृत्य किया था। वहाँ बिरजू महाराज को प्रथम पुरस्कार मिला था। यानी जब वो छोटा ही था तो वो अपने चाचा शंभू महाराज, याद रखिएगा उनका चाचा क्या नाम था, तो शंभू महाराज, और उसके बाबूजी के साथ वह जो है कलकत्ता में प्रोग्राम हुआ था जहाँ पे उनको जो है पहला प्राइज मिला था, ठीक है। तो ये उन्नीस सौ पैंसठ में मिला था, आप लोग को बता चुके हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी दे चुके हैं, उन्नीस सौ पैंसठ में मिला था। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी आप लोग का कंप्लीट होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग देखते हैं यहाँ पे पाँच नंबर क्वेश्चन है प्रश्न, बिरजू महाराज के गुरु कौन थे और उनका संक्षिप्त परिचय दे। देखिए बिरजू महाराज जी के गुरु उनके पिताजी ही थे, उन्हीं से वो तालीम लिए थे। तालीम का मतलब होता है ग्रहण, शिक्षा ग्रहण करना, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे है आंसर, बिरजू महाराज के गुरु उनके पिताजी थे। पिता ने उन्हें नृत्य की विधिवत शिक्षा दी थी। पिताजी जब देखिए यानी उनको जो है डांस करने का सारे ज्ञान जो है अपने पुत्र यानी बिरजू महाराज को दिए थे, बिरजू महाराज के पिताजी, ठीक है। और बिरजू महाराज की गुरुवान जो थे उनकी माताजी थी। पिताजी जब भी कहीं नृत्य करने जाते थे तो बिरजू महाराज को भी साथ रखते थे। बिरजू महाराज को गं-, गंडा उनके, देखिए यहाँ पे है गंडा उनके पिताजी ने ही बांधा था। बिरजू महाराज ने खुद नाच कर पाँच सौ रुपया इकट्ठा किया और गुरु को समर्पित किया। यानी जो है वो अपने आप वो करके मतलब डांस करके पाँच सौ रुपया कमा करके वो अपने पिताजी को दिए थे। ये जो है गुरु मान कर दिए थे, पिताजी नहीं माने थे, वो अपने गुरु मान कर दिए थे। तो देखिए गुरु शिष्य के बीच कैसा रिश्ता होता है, ये भी इसमें यहाँ पे समझने वाली बात है। चलिए यहाँ पे छः नंबर क्वेश्चन बढ़ते हैं। छः नंबर क्वेश्चन है, शंभू महाराज के साथ बिरजू महाराज के संबंध पर प्रकाश डालिए। चलिए शंभू महाराज और बिरजू महाराज दोनों चाचा भतीजा के क्या क्या बातचीत हुआ वो प्रकाश हम लोग डालते हैं यहाँ पे। देखिए शंभू महाराज रिश्ते में बिरजू महाराज के चाचा थे, वे कर्ज लेकर भी खाने पीने के शौकीन थे, यानी अच्छे अच्छे खान पान वे कर्जा लेकर भी करते थे शंभू महाराज। परिवार में इनके कारण प्रायः कलह होता था। यही कारण था कि बिरजू महाराज और शंभू महाराज का परिवार एक छत के नीचे अलग अलग रहता था, यानी एक ही छत के नीचे रहते थे लेकिन दोनों अलग अलग रहते थे, ठीक है। क्योंकि शंभू महाराज का था आचरण कर्ज लेकर भी वो अच्छा अच्छा खाना खाए, यानी खाना मतलब शौकीन थे। अब हम लोग चलते हैं सात नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे कि संगीत भारती में बिरजू महाराज का की दिनचर्या क्या थी। देखिए यहाँ पे है सात नंबर, संगीत भारती में बिरजू महाराज की दिनचर्या क्या थी। तो संगीत भारती में यानी संगीत के काम में जो है बिरजू महाराज का काम करते हुए बिरजू महाराज बिना नागा किए सुबह चार बजे उठ उठ जाते थे और पाँच से आठ बजे तक, देखिए पाँच से आठ बजे तक वह रियाज करते थे, यानी वो रिहर्सल यानी याद करते थे, रिवाज जिसको बोलते हैं वो रिवाज करते थे। फिर घर जाकर जल्दी जल्दी तैयार होकर नौ बजे संगीत भारती का देश और रोज़ सुबह वह जो है नौ बजे भारत के देश रोज़ सुबह नौ बजे वो से दो घंटे का क्लास लेते थे, यानी वो क्लास भी लेते थे, सिखाते थे, उससे कुछ इनकम भी करते थे, ठीक है। तो ये बात था। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग आठ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे आठ नंबर क्वेश्चन है प्रश्न, अपने विवाह के बारे में बिरजू महाराज क्या बताते हैं। देखिए अपने विवाह के बारे में जो है बिरजू महाराज बताते हैं, ये माँ को जो है दोषी ठहराते हैं कि माँ हमें अभी शादी नहीं करना था उनको। यानी यहाँ पे आंसर देखिए है कि बिरजू महाराज की माँ का, का कहना था कि पुत्र के विवाह को उसके पिताजी नहीं देख पाए तो कम से कम मैं तो देख लूँ, और इसी सोच से हुआ जो है बिरजू महाराज को बहुत ही कम एज यानी अठारह वर्ष में ही उनका जो है शादी करा दिए थे। अठारह वर्ष की अवस्था में ही उनका शादी करवा दिया गया था बिरजू महाराज जी के। बिरजू महाराज के अनुसार ये जो है गलत निर्णय था उनका माँ का, ठीक है। तो ऐसा था, ये नहीं उनके शादी होने के बाद उनको जवाबदेही बढ़ गया था, यानी वाइफ का भी खर्चा उठाना पड़ गया था, तो ये सारी परेशानी हुआ था। आप लोग को सिंपल अपनी भाषा भी लिख सकते हैं और एग्जाम में बोला भी जाता है कि एग्जामिनर अपनी भाषा में आंसर दीजिए। चलिए यहाँ पे नौ नंबर क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं।
नौ नंबर क्वेश्चन है, बिरजू महाराज अप, अपना सबसे बड़ा जज किसको मानते थे? देखिए वो अपने मम्मी को यानी अपनी माँ को सबसे बड़ा जज मानते थे और माँ को ही वह गुरुवान भी मानते थे, ठीक है। याद रखिएगा कि उनका गुरुवान कौन था, तो माँ और पिताजी उनका गुरु थे और सबसे बड़ा जज भी मानते थे वो तो अपनी माँ को ही मानते थे। आंसर यहाँ पर देखिए, बिरजू महाराज अपने सबसे बड़ा जज अपनी माँ को मानते थे। माँ उनकी सबसे सही गुरुवान और समीक्षक थी, किंतु क्योंकि जैसे माँ जो है उनको बराबर कहते रहते थे कि बिरजू महाराज तुम्हारा डांस जो है हमें मतलब बिल्कुल पिताजी के तरह है। बिरजू महाराज को नृत्य करते हुए जब माँ यह कहती कि तुम हूबहू अपने पिता की तरह ही डांस करते हो, तो उनको खुशी मिलता था और बहुत संतोष होता था। चलिए दोस्तों अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे दस नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि बिरजू महाराज की अपनी शागिर्दों के बारे में क्या राय है, यानी अपने बारे में वो क्या बताए हैं। तो बिरजू महाराज के विचारों से उनकी शागिर्दों में दो तरह के लोग आते हैं, यानी वो अपने विचार से बताते हैं कि दो तरह के लोग होते हैं। तो एक तो वे होते हैं जो अपने कठिन परिश्रम के बल पर अपनी पहचान बनाते हैं, यानी जो कठिन मेहनत करके, जैसे कि मैं भी एक तरह से बहुत मेहनत करके अपनी पहचान आप लोगों के सामने बनाते हैं, तो वो बनाते थे, ऐसे उन, उनके नज़र में थे। और दूसरे लोग थे पहचान बना रहे हैं, और दूसरे जो है वे हैं जिनमें पूरी लगनशील तो है, यानी मेहनत तो करते हैं, लगनशील है, किंतु दुख की बात है कि यह है कि वह थोड़ी तरक्की करने वाले लोगों से से थोड़ी तालियां बटोर कर धन कमाकर संतुष्ट हो जाते हैं। यानी कुछ दूसरे, देखिए पहला लोग के बारे में बताया कि कुछ ऐसे लोग होते हैं जो कठिन मेहनत करके तो आगे बढ़ते हैं और हमेशा बढ़ते रहते हैं, लेकिन दूसरे लोग होते हैं जो थोड़ा सा मेहनत करके लगनशील तो होते हैं, लेकिन मेहनत करके थोड़ा तालियां यानी वाह वाही करके और थोड़ा इनकम कमा के और वहीं तक सीमित रह जाते हैं। तो इस प्रकार से ये जो है दो प्रकार के इनके नज़र में आदमी है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, काफ़ी जो भी इंपॉर्टेंट था इस चैप्टर का वो दस क्वेश्चन आप लोगों को बता चुका। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में। दोस्तों प्लीज़ आप लोग लाइक जरूर करिएगा, काफ़ी मेहनत से ये वीडियो बना है। तो मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में।